हाव रूफीक्स सैमसंग M02S एरफोन नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराच योटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है एरफोन के इस प्रॉब्लम को जो है सॉल्फ कैसे कर सकते हैं एरफोन के दोस्तों अगर कुछ भी प्रॉब्लम होते हैं तो आपको क्या करना चाहिए यहाँ पर क्या क्या सॉलुशन आपको फोलो करना है मोबाइल पर क्या सॉलुशन करना है वह सब दोस्तों आपको इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हो तो वीडियो को अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप अनलाइन पेसा कामा ना चातें तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लिम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं तो यहां पर दोस्तो एरफोन के रिलेटेट अगर प्रॉब्लिम होते हैं तो अभी दोस्तों आपकी जो एरफोन का जेक है ठीक है जहां पर एरफ़न प्लग करते हैं तो उसका प्रॉब्लम हो सकते हैं या फिर आपका एरफ़न जो वो टुटा हुआ हो सकते हैं तो उसके वज़े से भी प्रॉब्लम हो सकते हैं अगर आपका एरफ़न काफी पूराना है तो भी आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं तो तो यहाँ पर काम कर जाएगा अगर नहीं कर रहे हैं मॉबाइल को रिश्टार्ट करें और आप दुबारा से ट्राइकर करके देखी अगर सॉल्क हो जाता है ठीक? यूपर वगरा अगर चले जाते उस प्लक के अंदर पर या फिर कोई डॉस्ट वगईरा जो है श्टाक हो जाते अंदर पर तो उसके वज़े से दोस्तों प्रॉब्लम होते तो थोड़ा साब उसको साफ करने के कोशिश करें एंड दुबारा से चेक करके ट्राइए कीजिए तो इससे दोस्तों कई बर काम बन जाते और आपका प्रॉब्लम हो जा तो थोरा जोर से आप और फास्ट से अपना जो एयरफोन है उसको प्लग-इन कीजिए और प्लग-आउट कर दीजिए यानिकी इंसर्ट करना है और यहाँ पर बहार निकाल लेना है ठीक है तो इतना करके देख सकते हैं दोस्तों आप यह सब दोस्तों एक बेसिक सोलूशन के मदद से कई वर एरफोन के रिलेटे जो है प्रॉल्म हो जाते हैं आपको टुटा हुए एरफोन वगरा यूस नहीं करना है ठीक है वरना आपको उससे प्रॉब्लम हो सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों अगर कुछ भी प्रॉब्लम रहा तो फीक्ष्ट हो जाएगा ठीक है और यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ साउंट सेटिंग भी जो है मिल जाएगा साउंट इन वाइबरेशन के अंदर पर जाके अगर आप चेक करते हैं साउंड कोईलिटिस वगरा आपको एरफोन का यहाँ पर मिल जाएगा तो आप वो सब इनेबल करके ट्राइक इनेबल क करके देखें उसके बाद एरफोन को यूज़ करके देखें अगर कुछ भी प्रॉब्लम रहा तो डेफिनेटली प्रॉब्लम जो फिक्स हो जाएगा और आपका जो यहाँ पर मोबाइल है वो किसी भी ब्लूटूट डिवाइस के साथ कनेक्टेट नहीं होना चाहिए अगर इनी चांस दोस्तों अगर सारे सॉलूशन आप ट्राइब कर रहें ठीक है फिर भी नहीं हो रहा है प्रॉब्लम सॉल्ट तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो एरफोन जाके वह खराब हो चुका होगा ठीक है तो हार्वेर के रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकते हैं सोट सर्किर करना पड़ते तो उसके बाद जाके आपका प्रॉब्लम सॉल्ट होगा तो इस तरीक से दोस्तों आप फिक्स कर सकते हैं अपने एरफोन प्रॉब्लम्स को उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंने होगा टैंक्स वो राचिंग